तो hey guys this is boy Aman Dhattarwal और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एंड्रॉयड डेवलपमेंट के बारे में। तो लास्ट वीडियो में यार टॉप कमेंट था Freelancing के ऊपर वीडियो बनाओ, तो लो यार आ गया है। तो आज हम यार देखेंगे पांच सिंपल स्टेप में डिवाइड किया है कि कैसे स्टेप वन बिगिनर से आप एडवांस एंड्रॉयड डेवलपर बन सकते हो और फिर अर्न कैसे कर सकते हो। तो शुरुआत करते हैं यार आज के वीडियो की। तो जो पहला स्टेप होता है, और यार इस पूरे वीडियो में मैं एक चीज़ को ध्यान में रखूंगा कि आप में से काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी कॉलेज के फर्स्ट ईयर में घुसने वाले हो, ठीक है, और आपको थर्ड ईयर में इंटर्नशिप के लिए बैठोगे, फाइनल ईयर में Placement के लिए भी बैठना है। तो एक ऐसा रास्ता जहाँ पे आपकी Placement की भी तैयारी होती रहे और साथ-साथ में आपकी एंड्रॉयड की भी तैयारी होती रहे, ठीक है। काफ़ी बच्चों को ये भी डाउट होता है क्या भैया मैं एंड्रॉयड डेवलपमेंट से एक कॉलेज में एक प्रॉपर जॉब ले सकता हूँ? मैं भाई आई आई टीज़ में हूँ, मैं एन आई टीज़ में हूँ, मैं बिट्स में हूँ, मैं ट्रिपल आई टीज़ में हूँ, तो क्या मेरे को शुरुआत में एंड्रॉयड डेवलपमेंट पढ़नी चाहिए या फ्रंट एंड डेवलपमेंट पढ़नी चाहिए या पहले मुझे Placement के लिए पढ़ना चाहिए? पढ़ें तो कहाँ से पढ़ें? इन सारे प्रश्नों का उत्तर आज के वीडियो में ढूंढेंगे, ठीक है यार। तो हमारा स्टेप वन है, सबसे पहले हमें एक लैपटॉप चाहिए या फिर पीसी, ठीक है। तो जैसे बच्चे कॉलेज में आते हैं, काफ़ियों के पास लैपटॉप नहीं होता, तो इसकी आवश्यकता ज़रूरी है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या हो, चाहे मैक हो, विंडोज़ हो, लिनक्स हो, फ़र्क नहीं पड़ता, सब पे काम हो जाएगा। चार जी बी रैम यार आपकी हो या उससे ज़्यादा हो, आजकल तीस हज़ार वाला भी जो लैपटॉप है उसमें भी हमें चार जी बी मिल जाती है। स्टेप टू, एक एंड्रॉयड फ़ोन भी चाहिए। भैया क्या मतलब लेना ही लेना पड़ेगा, मेरे पास है नहीं आज के दिन। देखो यार काम आपका एमुलेटर पे भी चल जाएगा। वो क्या होता है, आपके डिजिटल स्क्रीन पे यार आपका फ़ोन का डमी बन जाता है, पर इनिशियल स्टेजेस के बाद आपको फ़ोन की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। आपको बार बार उसमें कुछ भी चेंजेस देखने हैं तो ये भी नेसेसरी है। स्टेप थ्री यार इंपॉर्टेंट है, लैंग्वेज सीखनी है। कौन सी लैंग्वेज सीखें भैया? मैंने काफ़ी सारे नाम देखे थे नेट के कि जावा भी कर सकते हैं, फ्लटर में भी कर सकते हैं, कॉटलिन में भी कर सकते हैं, एक रिएक्ट नाम की भी चीज़ है कुछ, तो कहाँ से करें? तो यार इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा मैं सबके बारे में आपको बताऊंगा और उसके बाद हम जावा करेंगे और क्यों करेंगे वो भी समझाने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पे यार हमारी जावा और कोटलिन जो है ये आपकी नेटिव लैंग्वेज है एंड्रॉयड डेवलपमेंट के लिए, और आपकी जो फ्लटर है ये क्रॉस प्लेटफॉर्म के लिए। क्रॉस प्लेटफॉर्म मतलब कि भाई आज के दिन मार्केट में आपके एंड्रॉयड फ़ोन भी हैं और आपके आईओएस फ़ोन भी हैं, तो किसी कंपनी को एप्लीकेशन बनानी पड़ती है तो एंड्रॉयड भी बनानी पड़ती है और आईओएस भी बनानी पड़ती है, मतलब दो अलग टीम, डबल टाइम। तो फ्लटर एक ऐसा मीडियम माध्यम निकाला गया जिससे कि आप एक बार काम करो और वो आपका एंड्रॉयड पे भी यूज़ हो जाए और वो आपका आईओएस पे भी यूज़ हो जाए। तो अब ये सुनने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है, और इसके एडवांटेजेस भी हैं, पर हम यार जावा और कोटलिन को ज़्यादा प्रेफर करेंगे फ्लटर के ऊपर। क्यों? क्योंकि एक तो यार ये नेटिव है, ठीक है, नेटिव है तो मतलब फास्ट ज़्यादा हो गए, और साथ में आज के दिन जब हम सीखने वाली स्टेज में हैं तो जावा और कोटलिन के इसके ऊपर ज़्यादा बेनिफिट हैं, जो मैं पूरे वीडियो में बीच-बीच में आपको बताऊंगा।
अब हमें सेलेक्ट करना है जावा और कोटलिन में से। तो यार कोटलिन आपकी रीसेंट है, मतलब जो अभी न्यूएस्ट लेटेस्ट जो मार्केट के अंदर है। इनफैक्ट गूगल ने कोटलिन को आपकी एंड्रॉयड डेवलपमेंट के लिए ऑफिशियल लैंग्वेज भी डिक्लेयर कर दिया है। पहले क्या होता था, काफ़ी जैसे कंपनीज होती थी वो अपने जावा में कोड लिखती थी एंड्रॉयड डेवलपमेंट का। अब जैसे ही कोटलिन आई है, काफ़ी सारी कंपनीज उनमें से अब जावा को कोटलिन से रिप्लेस करने लग गई हैं, ठीक है, ये इंटरचेंजेबल हो जाती हैं। कोटलिन को आप बेसिकली ऐसे समझ सकते हो कि जावा और जावास्क्रिप्ट का एक तरह से हाइब्रिड है, समझ रहे हो? नहीं समझ रहे तब भी कोई बात नहीं। तो अब हम शुरुआत में यार जावा इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि इसके हमारे यार मल्टीपल फायदे होने वाले हैं। पहला फायदा हमें कहाँ होगा? Placements में, ठीक है। Placement में जब आपकी Placement के लिए बैठते हो यार, तो थर्ड ईयर में इंटर्नशिप के लिए कंपनी आती है और फोर्थ ईयर में आपकी Placement के लिए कंपनी आती है। इंटर्नशिप और Placement दोनों में आपका सबसे पहले तो होता है परसेंटेज क्राइटेरिया। हर कंपनी आके बोलेगी अगर सत्तर परसेंट है तभी मेरे एग्जाम में बैठ सकते हो। पहला एग्जाम होता है आपका कोडिंग राउंड। कोडिंग राउंड में आपसे क्या पूछा जाता है? सिर्फ तीन चीज़ें, एक लैंग्वेज, डीएस और एल्गो। और लैंग्वेज में आपकी सी प्लस प्लस या फिर जावा, ठीक है। तो अगर आप जावा सीख लेते हो और साथ में हम डीएस और एल्गोरिदम सीख लेते हैं तो आप अपनी Placement के लिए फुल रेडी हो गए, समझ रहे हो यार। और साथ में जावा की और भी बहुत एप्लीकेशंस हैं, एंड्रॉयड डेवलपमेंट तो है ही, साथ में यार आप इसमें बैकएंड में भी काम कर सकते हो स्प्रिंग फ्रेमवर्क में, और आप इस पे यार जीयूआई पे भी काम कर सकते हो, ठीक है। आप अपना फ्रंट एंड भी पे भी इस पे काम कर सकते हो। आप भाई इससे अपने कोर कॉन्सेप्ट स्ट्रेंथन कर लोगे, वो ज़रूरी है। आपने एक बार जावा सीख ली, ठीक है, उसके बाद आप चाहे इसी में एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीख लो, तो कल को आप ईजिली कोटलिन पे स्विच हो सकते हो, ठीक है यार। आप एक बार इंडस्ट्री में घुस गए, होता क्या है यार, मान लो आप एक एंड्रॉयड डेवलपर हो, आप इंडस्ट्री में घुस गए एज एन एंड्रॉयड डेवलपर। अब मान लो आपको कंपनी को आपसे आईओएस का भी काम कराना है ना, तो वो शुरुआत में आपको किसी सीनियर के साथ रख देते हैं, वो आपको एक डेढ़ महीने में काम सिखा देता है और आप आईओएस डेवलपर बन गए, ठीक है। उसके बाद अगर आपको कोटलिन का काम करवाना होगा तो वो आपको एक और सीनियर के साथ रख देंगे, या फिर आपको कोई कोर्स दे देंगे, ट्रेनिंग दे देंगे शुरुआत में एक दो महीने की, तो यार ये ले लैंग्वेज सीख ले, तो आप इजीली स्विच कर लेते हो। क्यों? क्योंकि आपके फंडा जो बेसिक हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं, कोर है, वो ऑलरेडी स्ट्रेंथन्ड है, ठीक है। तो इसलिए हम जावा को आके लेके चलेंगे। और यहाँ पे सबसे बड़ा फायदा यार Placement में हमारा काम निकल जाएगा। कोटलिन के साथ आप Placement में नहीं बैठ पाओगे, समझ रहे हो भाई। अब जावा कहाँ से सीखनी है, तो भाई जावा हम सिखाएंगे ना यार। तो जितने पुराने व्यूअर्स हैं उनको ऑलरेडी पता है, जो नए व्यूअर्स हैं उन्हें बता दें कि यार 10 से 15 जुलाई के बीच में एक डिटेल्ड कोर्स, बहुत बड़ा कोर्स लॉन्च करने वाले हैं यार आपका Java plus data structure plus algorithm, मतलब पूरी Placement के लिए वो यार एक बहुत एक्सटेंसिव कोर्स होगा जहां पे हम 200 से 250 के वीडियो लगभग अपलोड करेंगे इसके ऊपर।
और उनको करने के बाद आप अपनी Placement के लिए फुल रेडी हो, आप किसी भी कंपनी को फोड़ सकते हो उसके बाद। और ये जो कोर्स जो भैया बना रहे हैं ना यार आपके, वो मतलब वन ऑफ the best हैं। वो खुद इंडस्ट्री में काम कर चुके हैं यार, और काफ़ी बड़ी बड़ी एम एन सीज़ में उन्होंने काम करा है। कॉलेज के दौरान उन्होंने एंड्रॉयड डेवलपमेंट की काफ़ी सारे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किए थे, काफ़ी सारे कॉन्टेस्ट जीत के लाए थे, ठीक है। तो मतलब वो वन ऑफ the best है। इस चीज़ की यार फील आनी ज़रूरी है, ठीक है। हमें यार क्या है, बचपन से बताया जाता है टेंथ सबसे इंपॉर्टेंट है, फिर हमें बताया जाता है ट्वेल्थ सबसे इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको बता रहा हूँ आपके कॉलेज के दो साल सबसे पहले दो साल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके बारहवीं से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार दो साल मेहनत करी, थर्ड ईयर में शुरुआत में ही इंटर्नशिप के लिए कंपनी आती है, आप अच्छे हो गए, सेलेक्ट हो गए, अब वही कंपनी आपको पीपीओ दे देगी, समझ रहे हो यार। तो आपको फाइनल ईयर में Placement के लिए बैठना ही नहीं पड़ेगा, उसी के आप परमानेंट एम्प्लॉय बन गए। तो आप थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर दोनों में फुल मस्ती करो। और बच्चे जब शुरुआत के दो साल नहीं पढ़ते, ये नहीं पता होता कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ठीक है, तो फिर लास्ट के दो साल यार ऐसे टेंशन में जाते हैं, स्पेशली उन बच्चों के जिनके आखिर तक Placement नहीं लग पाती। तो और एक चीज़ और यार, ये जो आपका कोर्स होगा ये आपका अपलोड होगा अपनी कक्षा चैनल पे, और उस पर यार बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया है। हमने दो दिन पहले पहला फिज़िक्स का कोर्स डाला था, और कल परसों में लगभग शायद हर दिन दस दस हज़ार सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, और अभी फोर्टी सिक्स थाउजेंड की स्ट्रेंथ हो चुकी है ऑलरेडी। तो हम सारे काफ़ी पंप्ड अप हैं, और ये कोर्स तो यार और भी धांसू होने वाला है मतलब। तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, स्टेप फोर ये होता है यार आपको अब एंड्रॉयड स्टूडियो बेसिकली जावा सीख ली, अब हम एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीखना स्टार्ट करेंगे। तो इसमें जो हमारी एप्लीकेशन यूज़ होती है यार वो होती है एंड्रॉयड स्टूडियो, ठीक है। वो आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, गूगल पे टाइप कर देना एंड्रॉयड स्टूडियो डाउनलोड, अपने आप आ जाएगा, इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है, ठीक है यार। नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा मैं डाउनलोड की। और दूसरी चीज़ ये है यार आपकी, आप सीखें कहाँ से, सीखें कहाँ से, तो यार आपकी डॉक्यूमेंटेशन दी हुई होती है एंड्रॉयड डेवलपमेंट की, ये गूगल पे सर्च करना। तो जिस प्रकार हमारी क्लास इलेवन ट्वेल्थ में एन सी आर टीज़ होती थी, तो आप बोल सकते हो ये ऑफिशियली उन्होंने खुद रिलीज़ करी है, तो ये आपकी एन सी आर टी हो गई। पर हमें एन सी आर टी से पढ़ने में मज़ा थोड़ा ना आता था, हम कोचिंग इंस्टीट्यूट जाते थे, ठीक है, प्राइवेट ट्यूशन लगाते थे। तो उसी तरह यार हम आपको वीडियो लेक्चर्स से देखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आप में से कुछ बच्चे पूछते हैं भैया बुक्स कौन सी यूज़ करें, यार बुक्स यूज़ करने वाला टाइम प्रिमिटिव हो गया आज के दिन, समझ रहे हो। बुक बता दूंगा पर वहाँ पे मतलब आपको चीज़ सीखने में सौ घंटे लगेंगे, और वीडियो के थ्रू आपको सीखने में मतलब वही चीज़ आप दो तीन घंटे में सीख जाओगे। तो मतलब ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अब यार जो आपके अनुज भैया वीडियो लेक्चर अपलोड करेंगे उसमें यार आपका जो एंड्रॉयड डेवलपमेंट है उसको कवर करने में बारह से पंद्रह घंटे लगेंगे, ठीक है यार। और वो बारह से पंद्रह घंटे करने के बाद आप सिर्फ पंद्रह परसेंट ही सीख पाओगे। भैया सिर्फ पंद्रह परसेंट क्यों, कम पढ़ाएंगे या गंदा पढ़ाते हैं, दोनों में से कोई नहीं। एक्चुअली एंड्रॉयड डेवलपमेंट आपकी एक ऐसी फील्ड है यार जहाँ पे आपका जो लर्निंग प्रोसेस है वो कभी ख़त्म नहीं होता। जैसे ही मार्केट में कोई नई चीज़ आई आपको वो चीज़ सीखनी है, जैसे ही कोई नई आई फीचर आया आपको वो चीज़ सीखना पड़ता है। तो इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करो, जैसे कि आप फर्स्ट टाइम किचन में गए तो आपको भाई शेफ़ ने सबसे पहले बता दिया भाई ये नमक है, ये मिर्च है, ये तेल है, ये ये सब है, और उन्होंने आपको बेसिकली मान लो दाल फ्राई बनानी सिखा दी कि भाई पहले कुकर में गर्म करते हैं, उसके बाद ये छोंक मारा और साथ में रोटी बनाना सिखा दिया। तो मतलब अब आपको बेसिक खाना बनाना सिखा दिया। तो ये जो बारह से पंद्रह घंटे हैं ये आपको खाना बनाना सिखा देंगे, ठीक है। उसके बाद आप अपनी पहली सब्जी जब बनाओगे ना तो उसमें आपको टाइम लगेगा, हो सकता है आपको पता चलेगा कि यार तेल मैंने ज़्यादा हीट कर दिया, रोटी जला दी, समझ रहे हो। तो उस हिट एंड ट्रायल से आप बचा हुआ पंद्रह परसेंट सीखोगे अपने फर्स्ट ऐप के थ्रू। तो यहाँ तक आपका थर्टी परसेंट हो गया। अब बचा हुआ सत्तर परसेंट कब आएगा? जब आप शाही पनीर बनाना सीखोगे, समझ रहे हो, किसी दिन चिकन बनाना सीखोगे, किसी दिन कुछ बनाना सीखोगे, फील आ गई। अब होता क्या यार, आपने पहला ऐप अपना बना लिया, अब आप अलग अलग टाइप के ऐप बनाओगे। किसी ऐप में आपके माइक्रोफोन की रिक्वायरमेंट होगी तो आप उसको कैसे रिक्वेस्ट करते हो यूज़र से, किसी में आपको वीडियो प्लेयर बनाना पड़ेगा, किसी ऐप में आपको मैप व्यू दिखाना पड़ेगा, किसी ऐप में आपको यूज़र से इमेज लेनी पड़ेगी, किसी ऐप में आपको डेटाबेस क्रिएट करना पड़ेगा। डेटाबेस क्रिएट करना है तो भाई हम ऑफलाइन भी कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं। अगर आप ऑफलाइन करते हो तो भाई माई एस क्यू एल या एस क्यू एल लाइट में से कुछ सीखना पड़ेगा, नहीं तो ऑनलाइन में आप मोंगो डी बी या फायरबेस, समझ रहे हो, ये आगे की चीज़ें। कभी-कभी हो सकता है आपको भाई ए पी आईज कॉल करनी है तो उसके लिए अलग चीज़ सीखनी पड़ेगी। तो ये आपकी अलग-अलग सब्जी हो गई। खाना बनाना आप सीख गए हो, अब नेट पे देख देख के, सर्च कर करके, इस एन सी ई आर टी की हेल्प ले लेके आपको ये प्रोसेस सीखना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बंदा सही में जिसमें होती है ना ड्राइव, वो अच्छा सीख जाता है, ठीक है यार। तो यहाँ पे वही है, कौन कितनी सब्जियाँ बनाना चाहता है, कितने एक्सपेरिमेंट करना चाहता है, कितनी नॉलेज गेन करना चाहता है। I hope यार ये चीज़ समझ गए होगे आप। तो एक बार ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, भैया इसमें कितना टाइम लगेगा, ये बड़ा लगभग बड़ा सा लग रहा है, तो यार ये तो आपका बारह पंद्रह घंटे का है, ठीक है। तो ये तो दो हफ्ते में चीज़ हो जाएगी आपकी। उसके बाद आप अपना फर्स्ट ऐप बनाओगे तो उसमें भी यार आपके पंद्रह से तीस दिन लगा देते हैं बच्चे, ठीक है। करने को आप एक हफ्ते में कर लो, पर मतलब मान लो आपका एक महीना लग गया। उसके बाद आप नई नई वैरायटी चीज़ें ट्राई कर रहे हो, ठीक है। तो यार बच्चे ऐसे नहीं होते कि मैं आज एंड्रॉयड डेवलपमेंट पे बैठा और मेरे को आज ही सारी चीज़ें सीखनी है, नहीं। कॉलेज में मस्ती मस्ती पे एक समर ब्रेक पे कुछ काम कर लिया, फिर कॉलेज के दौरान बीच में थोड़ा सा काम कर लिया, फिर नेक्स्ट विंटर ब्रेक में एक प्रोजेक्ट पे काम कर लिया, इस तरीके से काम होता है। तो बच्चा कोई डेडिकेटेड ही हो, चौबीस घंटे इसी पे लगा रहा है, तो आप अपना अपना एक डेढ़ महीना और मान लो, ठीक है, नहीं तो ये नेवर एंडिंग प्रोसेस है, ठीक है। आपको हर टाइम सीखते रहना पड़ेगा, हर टाइम मार्केट में नई चीज़ आएगी, हर टाइम आपको सीखते रहना पड़ेगा। तो फील आ गई। अर्न कैसे कर सकते हैं? अर्न करने के यार काफ़ी सारे तरीके हैं और यहाँ पे एंड्रॉयड डेवलपमेंट की एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ आती है। पहला तो है यार आपका प्ले स्टोर, कि आपने भाई कोई ऐप बनाया और भाई प्ले स्टोर पे डाल दिया, ठीक है। तो यार वहाँ पे आपकी मिनिमल फीस होती है अकाउंट बनाने का, आपको डेवलपर अकाउंट बनाना पड़ता है, पच्चीस डॉलर लगते हैं, वो सिंपल है, हो जाएगा। तो पच्चीस डॉलर में आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिल जाती है और आप कितने भी ऐप वहाँ पे डाल सकते हो। अब रेवेन्यू कैसे जनरेट करें? रेवेन्यू यार आप उन पे एडवर्टीजमेंट लगा के कर सकते हो। भैया एडवर्टीजमेंट कैसे लगाएंगे? वहाँ पे यार आपका एडमॉब काम आ जाता है, ठीक है। वो गूगल की लाइब्रेरी है ऐड लगाने के लिए कि भाई मान लो आपका कोई ये चीज़ हो जाए तो इसके बाद ऐड डिस्प्ले हो, तो वहाँ पे वो सारी चीज़ें हो सकती हैं। पॉइंट बीइंग यहाँ पे बाकी बाकी दिक्कतें आएंगी कि आप क्राउड कैसे पुल कर रहे हो अपनी तरफ, ठीक है। ऐप बना दिया, लोग उसे विजिट कर रहे हैं या नहीं, तो यार वहाँ पे फिर आपकी ऐप मार्केटिंग आती है कि आपको यार किसी ब्लॉगर से आप अपना ऐप मार्केट करवा रहे हो, ठीक है, किसी यूट्यूबर के थ्रू आप अपना ऐप मार्केट करवा रहे हो, ठीक है, वो अलग-अलग चीज़ें आ गई। पर सबसे बड़ी स्ट्रेंथ जो मेरे को इसकी लगती है यार वो होता है स्टार्टअप आइडिया को एग्जीक्यूट करना। मान लो आपके पास आजकल यार डिजिटल रेवोल्यूशन हो रहा है, हो सकता है आपके दिमाग में कोई धांसू सा आइडिया हो, कुछ ऐसा जिससे कि आप चीज़ें सेल कर सको। तो यार उस केस में जब आपके पास एंड्रॉयड डेवलपमेंट की स्ट्रेंथ होती है ना, तो अब उस आइडिया को आप एक ऐप में फ्रेम कर सकते हो, ठीक है, आप अपनी दुकान बैठे-बैठे कमरे में बना सकते हो। तो ये एक जो स्ट्रेंथ है ना यार, दो तीन लोग मिलके एक स्टार्टअप क्रिएट कर सकते हैं सिर्फ एक इसकी मदद से, ठीक है यार। तो ये मेरे को सबसे सही चीज़ लगती है। थर्ड होती है यार आपकी Freelancing. Freelancing मतलब काफ़ी सारी छोटी-छोटी कंपनियां हैं जिन्हें बीच-बीच में यार एंड्रॉयड डेवलपर चाहिए होते हैं कि भाई हमारे लिए ऐप बना दो, हमारा ऑलरेडी ऐप बना हुआ है इसको मॉडिफाई कर दो, अच्छा इसमें ये फीचर ऐड कर दो। तो यार आप Freelancing कर सकते हो। कुछ वेबसाइट हैं जैसे फ्रीलांसर डॉट कॉम हो गया, अपवर्क डॉट कॉम हो गया, नौकरी डॉट कॉम हो गया। ये Freelancing के लिए नहीं है पर ये मतलब यहाँ पे भी आपको मिल सकता है काम। और फोर्थ ऑप्शन होता है यार जॉब मिलना, ठीक है। अब यार जॉब मिलने का कॉलेज के थ्रू जो मेन रास्ता है वो यही है, आपकी कोडिंग राउंड होता है और वहाँ पे आपसे ये तीन चीज़ें पूछे जाती हैं। कुछ कंपनीज होती हैं यार, जैसे कि मैं आपको अपने कॉलेज का बताता हूँ, एन एस I T, कि मान लो एयरटेल आई, तो एयरटेल ने कहा कि भाई हमें एंड्रॉयड डेवलपर चाहिए। उस केस में भी यार उन्होंने पहले इस चीज़ का टेस्ट लिया और उसके बाद जिन जिन बच्चों को एंड्रॉयड डेवलपमेंट आती थी उनको इंटरव्यू राउंड में, टेक्निकल इंटरव्यू राउंड में शॉर्टलिस्ट कर लिया, समझ रहे हो यार। तो जब आप कॉलेज के प्रोसीजर के थ्रू जाते हो तो ये चीज़ मस्ट है। और कल को आप यार इंडस्ट्री में भी काम करते हो तो होता क्या है, जैसे मान लो कि कोई बच्चा एंड्रॉयड डेवलपर की तरह गया एयरटेल के अंदर, पर कल को हो सकता है उससे बैक एंड में भी काम करा रहे हैं, उसे कभी-कभी फ्रंट एंड में शिफ्ट कर दिया कि यार ये फ्रंट एंड का काम कर ले, तो उसे एक सॉर्ट ऑफ ऑलराउंडर होना पड़ता है। तो आप कोई चीज़ मिस नहीं कर सकते, स्पेशली ये बेसिक्स, ठीक है।
तो इस चीज़ की फिल आ गई। बाकी अगर आप वैसे हो कि यार काफ़ी बच्चे होते हैं जो कॉमर्स स्ट्रीम से होते हैं, काफ़ी बच्चे हैं जो आर्ट्स स्ट्रीम के और उसके बाद एंड्रॉयड डेवलपमेंट करना चाहते हैं, समझ रहे हो, या फिर कोई बीसीए कर रहा है, कोई बीबीए कर रहा है, पर एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीख सकता है। तो यार वो बच्चे फिर ऑनलाइन जैसे नौकरी डॉट कॉम हो गया या इस तरह की दस वेबसाइट्स और हैं, वहाँ से जॉब लेते हैं या किसी कंपनी में अप्लाई करते हैं। तो उस केस में यार उनकी सैलरी लगभग होती है लगभग साढ़े तीन से छः, साढ़े छः लाख के बीच में, ठीक है यार। बाकी अगर आप हायर एंड पे जाओगे तो आपको इस ब्रैकेट में अठारह लाख रुपए तक का पैकेज मिल सकता है। पर ये अठारह लाख वाला पैकेज यूजुअली यार आपको कॉलेज Placement के थ्रू ही मिलता है। मान लो कोई अच्छी कंपनी आ गई एयरटेल जैसी, तो वो बारह चौदह लाख का पैकेज दे देगी। कोई और अच्छी आ गई गोआईबीबो जैसी, तो वो अठारह लाख का पैकेज दे देगी। पॉइंट समझ पा रहे हो मेरा? बाकी अगर आप साढ़े तीन, पाँच या छः लाख के पैकेज से भी स्टार्ट होते हो तो हो सकता है यार आप शुरुआत के एक दो साल इस पैकेज पे रहो, पर कल को अगर आप अच्छे हो तो इन कंपनीज में भी अप्लाई कर सकते हो। तो काफ़ी बार बच्चे बोलते हैं भैया मेरा कॉलेज उतना अच्छा नहीं है, शायद मेरे कॉलेज में इतनी ज़्यादा कंपनियां ना आ पाएँ। तो कोई बात नहीं यार, ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा आपकी शुरुआत स्लो होगी, पर विद टाइम आप भी उस लेवल पे पहुंच सकते हो, ठीक है यार। तो I hope आपको एक अच्छी इंसाइट मिल गई हो यहाँ पे कि क्या प्रोसीजर रहेगा। और आपके यार जो कोर्सेज हैं वो ऑलरेडी अभी रिकॉर्ड हो रहे हैं, ठीक है, दूसरे वाले स्टूडियो में। एक चीज़ यार मैं बताना भूल गया, अगर आप उस टाइप के बच्चे हो कि भाई मेरे को जावा ऑलरेडी आती है, डी एस एल को मेरे को नहीं पढ़नी और दस पंद्रह जुलाई का मैं वेट नहीं कर सकता, तो भाई मुझे आज ही वीडियो लेक्चर चाहिए, तो मैं कहाँ से पढ़ूँ? तो यार मैंने आपको पिछले वीडियोज़ में भी इतनी बार बताया Freelancing की कि कुछ ऑनलाइन वेबसाइट्स हैं जो कि यार आपको ये कोर्स हज़ार पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार, ढाई हज़ार में बेचती हैं, ठीक है। तो अगर आपको आज ही चाहिए तो आप उनका भी देख सकते हो। तो I hope यार आपको वीडियो पसंद आए हो। अगर कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। एंड तब तक के लिए चलते हैं, see ya, have a good day and bye bye.